नमस्कार। Punjab स्टेट का MBBS 2022 process start हो गया है। नोटिफिकेशन आ गई है, सब कुछ आ गया है। नोटिफिकेशन तो पहले भी आई हुई थी, आपको दिखाए तो मैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट क्या है। और सबसे बड़ा जो चेंज है, धोखा कह लीजिए या Punjab का अपना ही रूल कह लीजिए, कि इन्होंने बड़ा अजीब सा रूल निकाल दिया निकाला। देखिए ये इनकी मेन वेबसाइट होती है, हम जानते ही हैं कि 31 अगस्त को नोटिफिकेशन आई थी पंद्रह पेज की, जिसका मैंने वीडियो बनाया था, और उसमें एक नया सा रूल आ गया था कि Punjab में वही फॉर्म भर सकता है। देखिए Punjab वैसे भी एक क्लोज स्टेट है फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पस, ठीक है ना। और ये चौदह पेज का जो उन्होंने नोटिफिकेशन निकाला था, इसमें कुछ और ख़ास बात तो नहीं थी। फीस स्ट्रक्चर आया था, मैंने वीडियो बना रखा है, बहुत रीजनेबल फीस होती है Punjab में, प्राइवेट कॉलेजेस में भी सब्सिडाइज फीस होती है। देखिए जो गवर्नमेंट कोटा होता है और मैनेजमेंट कोटा भी बहुत महंगा नहीं है, जो उनके नॉर्मल कॉलेज हैं other than the minority colleges, जिसके अंदर ये फीस स्ट्रक्चर नहीं होता, जो कि श्री गुरु रामदास अमृतसर वाला है, जहाँ पर कोई वो गवर्नमेंट कोटा की फीस नहीं है। सीएमसी हम जानते ही हैं छः लाख थी। बट इस पूरे ब्रोशर में एक अजीब सी लाइन आ गई थी जो इंडिया में कहीं नहीं आती है। देखिए अक्सर ऐसा होता है कि करंटली आप कहीं भी रह सकते हो, तो एक सवाल पूछा जाता है कि आप फिलहाल कहाँ रहते हो, आपका residence state क्या है, क्योंकि उसके हिसाब से आपको, हमें लगता है बच्चों को कि हमें फॉर्म में भरना ताकि हमें वैसे सेंटर मिले। तो कई बेचारों ने जो फिलहाल जैसे Punjab से बिलोंग करते थे, उन्होंने फिलहाल दिल्ली में रहते हैं, महाराष्ट्र में रहते हैं, उन्होंने वो भर दिया। अब दिक्कत ये है कि इन्होंने ये एक नया रूल लगा दिया है, और कि वो रूल ये है कि आपने जब फॉर्म भरा था तो आपका जो आपने फॉर्म में जो अपना करंट residence state है वो आपने Punjab ही भरना था। अगर आप Punjab आपने उस समय नहीं भरा तो आप इसके लिए एलिजिबल ही नहीं रह जाते। अभी भी मैंने देखा था, I am just looking again कि वो कहाँ गया। तो ये बहुत ही एक डिफरेंट और अजीब सा रूल तब लाए। मुझे लगा था कि शायद ये फ़िलहाल इन्होंने कर दिया है, और मैं तो कई लोगों को भी कहा था, ये देखिए Punjab as residential state currently, ठीक है ना, मतलब आपका एड्रेस वगैरह सब Punjab का होना चाहिए। ये देखिए डिफरेंट चीज़ थी, नई चीज़ थी। क्यों? क्योंकि जब इनका ब्रोशर आता है ना, ये इस साल का ब्रोशर आ चुका है, तो जब ये Punjab के residence state का अलाउ करते हैं, और मैं रेजिडेंट इसलिए वर्ड यूज़ कर रहा हूँ कि Punjab डोमिसाइल वर्ड यूज़ नहीं करता, residence वर्ड यूज़ करता है कि you should be a bonafide residence of Punjab. और बोनाफाइड residence ऑफ Punjab में वो आपको बहुत, ये देखिए ये ब्रोशर इन्होंने वो जो वो था नोटिफिकेशन, वो ब्रोशर में भी डाल दिया है। That means कहते हैं ना इट इज सैक्रोसैंक्ट, अब ये हिलने वाला नहीं है। लेकिन इस ब्रोशर के ख़त्म, इस नोटिफिकेशन ख़त्म होने पे एक बड़ा पुराना Punjab का चलता था, ये देखिए कि Punjab का residence स्टेटस किसे मिल सकता है। तो जो इंसान बस Punjab में पैदा हुआ था, who were born in Punjab and produce a certificate, उसको हम Punjab बोनाफाइड residence का सर्टिफिकेट दे देते थे।
लेकिन पंजाब बोनाफाइड रेजिडेंस का सर्टिफिकेट ले रखा है आपने, लेकिन आपने NEET form भरते हुए आपका करंट residence state Punjab नहीं भरा, तो इस साल आप पंजाब की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो देखिए वैसे, और ये ब्रोशर हम हमेशा देखते थे ना कि किस किस को पंजाब residence state मिल सकता है, और बड़ा लूज भी था इसमें कि आप अगर आपके पास प्रॉपर्टी भी है तो भी आपको ये मिल जाता है, पाँच साल पुराना, जो मैं आपको एक वीडियो में मैंने बताया था। लेकिन अब ये जो नया रूल आ गया है, तो जब NEET form भरते हुए आपने अपना residential state Punjab नहीं भरा तो फिर आप पंजाब की काउंसलिंग के लिए एलिजिबल नहीं है। और इसके अलावा पंजाब देखिए एक एफिडेविट भी आपसे भरवाता है कि पंजाब पार्टिसिपेट करते हुए आप किसी और स्टेट का कोटा नहीं यूज कर रहे हैं, तो आप ध्यान रखिएगा उस एफिडेविट को जब आप बनाते हैं इसको लाइटली मत लीजिएगा। ये लोग चेक करते हैं शायद अपने सोर्सेज से कि अगर आपने किसी और जगह तो नहीं भरा है, तो ये इनका एफिडेविट होता है कि मैं किसी और कोटा से पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, तो उसको ये कंपलसरी एफिडेविट जो बोलते हैं। और फिर ये अपलोड भी होता है पंजाब फॉर्म में, तो आपको पहले भरवाना पड़ेगा कि जब आप ऑनलाइन भरेंगे तो फिर यही जो एफिडेविट है वो अपलोड भी होता है। तो अगर आप इस पर जाएंगे ना तो आप देखेंगे कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म के दौरान ही तो आपको ये एफिडेविट पहले से भरवा के रखना पड़ेगा, क्योंकि ये, ये देखिए यहाँ पर आप इसको अपलोड करना पड़ेगा, तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखेंगे। और जैसा कि बोनाफाइड residence state तो है ही कि पंजाब ही चाहिए, लेकिन बड़ा ही इस बार उन्होंने जैसा कहा कि गजब कर दिया वो जो वो रूल लगाया है। और मैं समय निकल मिल देगा मैं कोशिश करूँगा। ये तीन पेज का इन्होंने फैक भी डाला है, I think बाकी सब चीज़ें सेम हैं। जो रूल होते हैं हम हमेशा जानते हैं कि फ्री एग्जिट होता है राउंड वन में, उसके बाद पंजाब में, उसके बाद आप राउंड टू ले सकते हो। राउंड टू में सीट मिली ले ली, सीट काउंसलिंग के बाहर सीट मिली नहीं ली, एक लाख का डिपॉजिट जाता है, लेकिन आप फिर भी मौका में पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो ये पंजाब के बेसिक रूल होते हैं। फिर भी मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा। ये वीडियो का बस पर्पस यही था कि जो ये दिक्कत हो गई है इस रूल की वजह से। Okay, so best wishes, best of luck. हमारा नंबर nine six four three three six two three two zero पे कॉल कीजिए अगर आप हमसे हमारा premium counseling package लेना चाहते हैं या मुझसे शॉर्ट टर्म कंसल्टेंट भी कंसल्टेशन लेना चाहते हैं। आपको हमारे प्राइसेस कॉस्ट मालूम ही है। So for a very short ten fifteen minute call it is twenty five hundred rupees, five thousand rupees for thirty to forty minute, for fifty minute call. और फिर पूरा पैकेज लेना चाहते हैं तो आप ले ही सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपका क्या केस रहता है। Okay, best wishes, best of luck, have a nice day.